NBN के दोस्तो हसन कमाल का नमस्का चुजपारीये असान कमाल का सलाम को भूल किजिए हमारे देशकीये बडी दुद्र 001 य 이제 है कम से कम महानस्ती समझे याते है यह जरशिरे शिरे है कुछ लोग उन्हें डबल शिरी भी कहते यह लेकिन मैं उनके बहुत से विचारों से उनके बहुत से फिलास्फरी से एगरी नहीं करता I लेकिन चुम्कि बहुत से लोग उनकी बहुत इज़द करते हैं इसलि आपनों को याद होगा जिन्जों में बाबरी मस्जिद और राम जनम्भूई का मगदमा चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में तो उसक्त शिरी शिरी रविशन करने एक बात कही थी उन्होंने कहा था कि अगर राम मंदिर न बना तो भारत सीरिया बन जाएगा सीरिया जैसा कि आप जानते हैं मिडल इस्ट का एक कंट्री है जहां दसियों साल से जंग चल उस जंग के नतीचे में लाखों लोगों को सीरिया से निकलना पुला था लोग गिरते पढ़ते यॉर्पी कंट्री के तरब भाग रहे थे अगे तरह द्याओं से किष्टियों से सडक से हर तरह से देखिए वो मंजर जब शीरिया पर यह वा indication किस तरह से क्या हाल सा लोगों का किस तरह लोग अपने घर छोड़के भाग रहे यही बता रहे थे कि हिंदुस्ताज में ऐसे ही होगा अगर राम मंदिर नहीं बना तो दोस्तों राम मंदिर तो बन रहा है बनी जाएगा कि थोड़े दिनों में लेकिन इसके बावजून भारत में वही मनजर क्यों है जो हमने सीरिया में देखा था लाखों लोग पैदल साखों पर रेल की पट्रियों पेचल कर बच्चों को कांधों पर उठाए हुए बच्चों को गोद में लिए हुए बुढ़े जवान गिरते पढ़ते निकल रहे हैं देख मनजर कि यह आपने देखा है होगा आज सारी दुनिया यह मनजर देख लिए तो राम मंदिर बन रहा है फिर यह ऐसा क्यों है फिर भी यह क्यों है मैं आपको उसकी वजह बताते हैं उसकी वजह दोस्तों यह कि हमारा सिस्टम जो है वो गरीब दोस्त नहीं है वो अमीर को हमारी सरकार खास तो रुपे 화णा, विजीप की सरकार, गरीब की दोस्त नहीं हैं अमीर्ओं की दोस्त सब्सक्राइब सकते हैं। तो जफ़ेते पाइ大ज चयों दिकाता हैं क्योंकर उन्हानिते। यह दिखाई जयाने की, यह मज़दूर नहीं होते, तो आप उन घरों में नहीं रहे होते, जिन घरों में रहे के आपने आजसानी से लॉगडाउन भी कर लिया, आईसुलेशन भी कर लिया, सोशल डिस्टंसिंग भी कर लिया, यह सब इन्ही मज़दूरों के वना हुए थे, और इन्हीं मजदूरों को जब ये पता चला कि इनके बिगेर तो कुछ होई नहीं सकता तो अब इन्हें हर स्टेट ये चाहिती है कि वहां से ना जाए ताकि जब लोगडाउन खुले तो ये मजदूर उनके फिर काम आ सके लिए गोया इनका वजूद सिर्फ उस वक्त के लि आड देश गुजराओन और मद्द्परदेश की सरकारों कि जो अभी तक आजादी के बास से आज तक जो मजदूरों के लिए कानून चले आ रहे थे उनको खत्म करने का फ़ैसला कर लिए उनमें से सारे मजदूरों के हाको अदिकार चीन लेने का फ़ैसला किया है कि मजबूर 8 गंटे नहीं 12 गंटे कם करें उनको छुटी में मिलेगी और नहीं मिलेगी या मालिक ठहएका उन्हें जब जो आपको मालो होगी जो आपको पहुँँचकी होगी अभी जब आप से बात कर रहा हूं तब american की ख़बर यह ए के इस को इसको मंजूर्य के लिए प्रेसिडेंट आ इंडिया के पास भीजा है मन्जूरी के लिए प्रेसिडेंट आफ इंडिया ने मन्जूरी दे दी तो कोई हैरत में दो मन्जूरी नहीं दी तो यकिनन बड़ी हैरत की बात है ति उसका तो यह मतलब होगा कि प्रेसिडेंट आफ इंडिया सिर्फ रबर स्टेंट नहीं है बलकि वो जानते हैं कि उनकी क्या जिम्मेदारिया हैं, उनके क्या राइट्स हैं, उनके क्या हक हैं और आजकल यू भी हम लोगों को, चाहे वो सुप्रीम कोर्थ हो, चाहे वो एलेक्शन कमिशन हो, वहां से कोई बहुत अच्छे फैसले सुझने की अब उनमीद नहीं रहे गई, और समझते हैं कि वहां से क्या होगा, क्या मिदेगा, तो हम समझते हैं कि इस ओर्डिनेस पर भ ये कि तरह ऐसा ऐसा कानून है, जो इनसानियत के खिलाफ मजदूर्णों के नहीं इंसानियत के खिलाफ है, जो इंटरनेशनल लेबल और ऑर्गनिजशेशन्स ये ऊसोगउनolarद के बिदेनाई रुखाअं ऑंकी नकारफाएं, मैं दूसरी पहलों की तरफ गराएं? जो स्टेट यानि मुत्रप्रदेश, मंद्रप्रदेश और गुजराद ये कानून बदल रही है, वो ये कहकर बदल रही है, कि इस तरीके से हम बाहर से पूझी लाने वालों की लिए आसानिया परदा कर रही है, उन्होंने ये सुन लिया है, कि चीन से बहुत सारी इंडस्ट इस डिस्लोकेट हो रही है, वहां से हट रही है, दूसरी जगा जा रही है, तो उनका स्याल है, कि अगर ये लाज हमने बदल दिये, और हमने ऐसे अट्रेक्टिव खानून बना दिये उनके लिए, कि जिनके मजदूर जादा काम करेंगे, मजदूर जादा अपने हक नहीं म समझते हैं, कि बाहर से पुझी और फॉर्इंग्जिस्ट में उत्तर प्रदेश आएगा, या मद्ध प्रदेश आएगा, या अब गुजरात आएगा, वो मुल्कों के स्वर्ग में रहते हैं, एहमकों की जन्नत में रहते हैं, फूल्स परड़ाइस में रहते हैं, बहुत स प्रदेश दर्सों में, या कब से कब दो की बर्सों में तो, कितने एक्सपोर्ट में ले लगाएं, गुजरात में भी ऐसे बड़े से में ले लगाएं, बाहर से इंवेस्टर्स आएं, नुमाईशें लगाई गई, इनको बताया गया, और बड़े-बड़े MOU साइन हुए आज तक यूपी में बाहर से एक धेला नहीं आया, गुजरात में भी नहीं आया, वज़े क्या है, वज़े यह है, कि यूपी हो या मद्रदेश हो, वहां वो इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, जो बाहर से पुझी लगाने वालों को पसंद आए, या जो उनके काम का हो, उनके पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर हाई ही नहीं, तो दूसी बात, आम तोर पर बाहर से पुझी लगाने वाले, उन जगों पर पुझी लगाते हैं, जो समंदर के किनारे हो, जहां बंदर गाहे हो, पोर्ट्स हो, ताकि उनको ट्रांस्पोर्टेशन में, उनके सामान के उनको सुरीधाओ, यूपी में भी नहीं है वो, मंद्र प्रदेश में भी नहीं है, तो मेरा क्याल नहीं है कि ये भी पैसा आये, भी देला, बाहर से इंवेस्मेंट का, यूपी ओ मंद्र प्रदेश में आएगा, क्यों आएगा, रहा गुजरात, गुजरात में आया है पह एहमदाबाद के मिनुस्पिल कमिशनर जो सुनाए अभी तोरना से एफिक्टिड हैं और आइसोलेशन में हैं उन्हों ने प्रिस कॉंफरेंस की और प्रिस कॉंफरेंस करके ये बताया कि मई के आखीर तक अहमदाबाद में घुज्राद में नहीं अहमदाबाद में कुरोना के आठ लाग केसिज हो सकते हैं सूरत के मिनुस्पिल कमिशनर ने भी ऐसे ही प्रिस कॉंफरेंस करके बताया कि सूरत में 2,60,000 करोना के केस हो सकते हैं मैं एक आखीर तक मेरे द्वाँ है कि ऐसा लो होता है मेरे द्वाँ है कि यह जून मुझे लेकिन गुजरात में जिस तरीके से कोरोना की फिगर्ज को डवाया जा रहा है ज चुपाया जा रहा है वो हमसे आपसे शाहिद चुप जाएं लेकिन जो बाहर से नहीं वेश करने वाज़े हैं उनसे नहीं चुपेगा वो हर बात किचान बीन करके आते हैं तो यह समझी है कि दो साल तक तो गुजरात में भी कोई बाहर से इंवेस्मेंट लेके नहीं आएगा तो दोस्तों मेरा ख्याल यह है कि अगर यह समझ कर बनाया गया है कि इन खानून के बदलने से बाहर से लोग इंवेस्मेंट लेके यहां आ जाएंगे तो मेरा ख्याल में यह खुली आँपों से खौब देखने वाली बात है आये तो बहुत अच्छा है लेकिन मैं जानता हू कि ऐसा होने वाला नहीं तो मैं यह समझता हूं कि यह सरकारे अपने आप से जूट बोल रही है यह अपने आपको बहला रही है और अपने आपको बहलाने के साथ यह इमेज यह बना रही है और यह साबित कर रही है कि इनको गरीबों से कुई दिशस्पी नहीं है गरीबों आपकी सारी तवज्जु यह है कि जो धनी वर्ग है, जो हमारे नहां के अमीर लोग हैं, उनको कोई तक्रीफ नहों, बाकि सब की तक्रीफें उनके लिए कोई माने नहीं है। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और का द्रिक में बात करने के लिए।